Change in demand versus change in quantity demanded, change in quantity demanded. ध्यान से देखना क्या होता है। सबसे पहले हम पढ़ते हैं चेंज In Demand क्या होता है। देखो चेंज In Demand जो होता है ये आपका नॉन प्राइस इफेक्ट होता है, मतलब प्राइस की वजह से आपकी quantity Demanded में चेंज नहीं आएगा, किसी दूसरे फैक्टर्स की वजह से चेंज आएगा। फॉर एग्जांपल कंज्यूमर की इनकम हो गई, ठीक है, सब्स्टिट्यूट गुड्स के प्राइसेस हो गए, क्लाइमेट चेंजेस हो गए, या कुछ और रीजंस हो सकते हैं, बहुत सारे रीजंस हो, लेकिन आपका प्राइस का इफेक्ट नहीं है, ठीक है। अगर आपका नॉन प्राइस इफेक्ट है तो आपका इसमें दो चीजें होंगी, या तो क्या होगा, या तो क्या होगा, इंक्रीज होगी डिमांड, या तो इंक्रीज In Demand होगी, या दूसरी आपकी क्या होगी, डिक्रीज In Demand. लेकिन प्राइस आपके क्या होंगे, प्राइस आपके क्या होंगे, कांस्टेंट। अगर आपके प्राइस कांस्टेंट है तो एक और चीज होगी, यहाँ पर जो डिमांड का वो बन के आएगा वो आपके शिफ्ट हो जाएँगे, यानी शिफ्ट का मतलब नया बन जाएगा, shift in demand का हो, शिफ्ट In Demand का क्या होगा, शिफ्ट हो जाएगा डिमांड का। मतलब ध्यान से देखना कैसे, इतना समझते चले जाना, ना समझ में आए तो मेरे को बताते चले जाना। सबसे पहले हम इंक्रीज In Demand देखते हैं कैसे इंक्रीज करते हैं डिमांड को। दो तरीके से हो सकता है, क्या आपका सेम प्राइस लेकिन क्या हो जाए, quantity Demanded इंक्रीज हो जाए। पहला केस बना सेम प्राइस लेकिन quantity Demanded आपकी इंक्रीज हो जाए। देखो ये हमने लिखा, पहले आपकी ये प्राइस थी, ये क्वांटिटी थी, ठीक है, लेकिन अभी क्या हुआ आपका, अभी आपका प्राइस तो सेम रहा, अभी आपका प्राइस सेम रहा लेकिन quantity Demanded चेंज हो गई और आपका ये बन गया। मतलब पहले टेन की आपकी डिमांड थी, अब आपकी फिफ्टीन की होगी, जबकि प्राइस ही आपके चार रुपये ही है। अब आप किधर कर गए, राइट शिफ्ट कर गए, राइट क्या कर गए आपके, शिफ्ट कर गए। आई मेरी बात समझ में? पहला केस समझ में आया आपको कि इंक्रीज In Demand है, सेम प्राइसेस है लेकिन quantity Demanded चेंज हो गई, यानी प्राइसेस तो सेम रह गए लेकिन दूसरे फैक्टर ने इफेक्ट डाल दिया। फॉर एग्जांपल सब्स्टिट्यूशन इफेक्ट हो सकता है आपका, हो सकता है कि, अ, कंज्यूमर की इनकम बढ़ गई हो, कुछ भी हो सकता है, तो उससे आपका ये शिफ्ट हो गया। पहला केस हुआ ये। दूसरा केस हुआ आपका प्राइस इंक्रीज Price increase, quantity demanded आपकी कांस्टेंट रह गई। प्राइसेस क्या हुआ, इंक्रीज हो गई, लेकिन आपकी डिमांड क्या होगी, कांस्टेंट। पहले तो इसमें देखो, इसमें जो शिफ्ट हुआ है वो राइट हुआ है, ठीक है। इस, इस चीज को समझना, देखो मेरी बात ध्यान से सुनो, प्राइस बढ़ेंगे तो लॉ ऑफ डिमांड कहता है कि डिमांड जो आपकी Quantity Demanded है वो कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगी, कमी आ जाएगी उसमें, है ना। लेकिन ऐसा आपका यहाँ नहीं हो रहा। यहाँ क्या, क्या कह रहा है, प्राइसेस बढ़ गए, ये आपकी Quantity Demanded थी यहाँ तक और ये आपका Quantity Demanded थी, ठीक है। लेकिन अभी क्या हुआ, प्राइसेस बढ़ गए आपके, और प्राइसेस बढ़ के यहाँ पहुँच गए, लेकिन Quantity Demanded सेम रह गई। प्राइसेस पहले 4 थे, अब हो गए 6, Quantity Demanded पहले भी 10 थी और अभी भी 10 है। होना क्या चाहिए था, प्राइसेस कम हो, Quantity Demanded कम होनी चाहिए थी, लेकिन किसी और फैक्टर की वजह से आपकी सेम रह गई। तो ये भी क्या आपका इंक्रीज In Demand, और इसमें जो शिफ्ट होता है वो कौन सा होता है, अपवर्ड शिफ्ट, और ये भी आपका इंक्रीज In Demand का केस है। आया समझ में? Decrease In Demand, decrease In Demand में पहला केस बनता है क्या, सेम प्राइस है लेकिन आपकी Quantity Demanded आपकी कम हो जाएगी, बस यही ग्राफ बन जाएगा, कुछ नहीं होता। ये देखो आप ये डिमांड कर रहे थे पहले आप, ठीक है, लेकिन प्राइस सेम थे और आपकी Quantity Demanded कम हो गई। प्राइस ही 4 रुपए थे, यहाँ पर आप 20 क्वांटिटी मांग रहे थे, अब आप 10 पे आ गए। रीजन क्या रहा, कोई भी और दूसरा रीजन रहा है, ये नहीं रहा। इसमें शिफ्ट क्या हुआ, लेफ्ट, लेफ्ट, ठीक है, इसमें क्या हुआ, लेफ्ट शिफ्ट, ठीक है। दूसरा क्या हुआ, ये वाला जो केस है आपका, ये वाला प्राइसेस आपके डिक्रीज लेकिन Quantity Demanded आपकी सेम, बस यही हो जाएगा आपका सेम। पहले आप ये था, ये प्राइसेस थी, ये क्वांटिटी थी, ठीक है, मान लो ये 10 और ये प्राइसेस आपकी मान लो 8 है। अब आपके प्राइसेस कम के 6 हो गए, लेकिन ये भी आपकी सेम है, कोई फर्क नहीं पड़ा। ये क्या होगा, डाउनवर्ड शिफ्ट। समझ में आई आपको, डाउन में शिफ्ट हो गया। होना क्या चाहिए थे, बढ़ना चाहिए था, लेकिन नहीं बढ़ा, तो ये क्या हुआ आपका डिक्रीज In Demand. आया समझ में भाई, दो दो केसेस। हाँ जी, अब अब हम डिस्कस करेंगे change in Quantity Demanded। Change in Quantity Demanded, Change in quantity demanded, देखो सबसे पहले तो ये प्राइस इफेक्ट है, मतलब प्राइस की वजह से Quantity Demanded में चेंज आएगा। और अगर प्राइस इफेक्ट है तो यहाँ पर शिफ्ट नहीं होगा, क्या होगा, मूवमेंट होगा, movement along with demand curve. बिल्कुल सिंपल सा है, आप देखेंगे आपने कर, कर चुके हो। यहाँ पर क्या होगा, यहाँ पर लॉ ऑफ डिमांड वाली बात है, एक्सटेंशन होगा या कॉन्ट्रैक्शन होगा। लॉ ऑफ डिमांड यही तो कहता है, इनवर्स रिलेशनशिप है, प्राइसेस कम हो रहे हैं तो आपकी Quantity Demanded एक्सटेंशन हो जाएगी, और अगर आपके प्राइसेस बढ़ रहे हैं तो Quantity Demanded कॉन्ट्रैक्शन हो जाएगी। तो सबसे इसमें भी दो चीज आई आपकी, पहले क्या बनेगी, extension in demand, extension in demand, और दूसरा आपका कॉन्ट्रैक्शन इन डिमांड। एक्सटेंशन है तो एक्सटेंशन का मतलब क्या होगा, जब प्राइस इफेक्ट है तो प्राइस का चेंज आना चाहिए, तो प्राइस का चेंज कैसे आएगा, प्राइसेस आपके कम होंगे और Quantity Demanded आपकी एक्सटेंड हो जाएगी, और जो वो बनेगा डिमांड का वो ऐसे बनेगा। देखो अब ये प्राइसेस थी और ये आपकी क्वांटिटी थी, ठीक है। अब प्राइसेस कम हो गए और Quantity Demanded आपकी इंक्रीज हो गई, और ये बन गया आपका डिमांड कर्व। कोई नया बन के आया आपका, नहीं बनाना। तो अब, अब मूवमेंट क्या हुआ आपका, जो मूवमेंट हुआ अब यहाँ से चलकर अब यहाँ चले गए आप, हो गए ना मूवमेंट। ये मूवमेंट कैसा हुआ, मूवमेंट हुआ लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड। ये मूवमेंट कैसा हुआ, लेफ्ट टू राइट डाउनवर्ड, ठीक है। आपको लॉ ऑफ डिमांड भी क्लियर हो जाएगा, ये सब चीजें क्लियर हो जाएगी। बात आई यहाँ पर किसकी, कंट्रैक्शन ऑफ इन डिमांड। तो अब यहाँ पर क्या है, प्राइसेस आपके बढ़ेंगे और Quantity Demanded आपकी कम हो जाएगी। पहले थे प्राइसेस ये और Quantity Demanded थी ये, ठीक है। अब प्राइसेस हो गए ये और Quantity Demanded हो गई ये, और ये बन गया आपका इस तरीके से। अब ये क्या हुआ, अब पहले देखो क्या था, पहला पॉइंट था ये आपका, इसमें तो क्या हुआ था आपका, ये इस तरीके से कम था और ये आपकी बढ़ गई थी। अब यहाँ पर क्या है, आपके प्राइसेस इंक्रीज हो गए, ये आपकी कॉन्ट्रैक्शन हो गए। तो अब इस पॉइंट से आप उस पर आप चले गए, इस पॉइंट से इस पर आप चले गए, तो ये क्या हुआ आपका, राइट टू लेफ्ट अपवर्ड। आया समझ में? हाँ जी।